दो संस्कृत शब्दों से बना जिसका पहले हिसे का मा मतलब धन है और तेरस का अर्थ हिंदू कलेंडर के अनुसार तेरवे दिन से है धन तेरस को दिवाली यानि की रोश्नी के उतियोहार से दो दिन पहले मनाय जाता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस दिन देश में आभूशन, सिक्के और सोना खरीदने का सबसे बड़ा अफसर होता है तो चलिए जानते हैं थोड़ा गहराई से कि धन तेरस पर सोना खरीदने का अनुशान वास्तव में अस्तत्व में कैसे आया था कहते हैं कि राजा हिम के बेटे पर श्राप की एक रोचप कहानी धनतेर से जुड़ी है राजा हिम के 16 वर्षी बेटे पर श्राप ऐसा था कि उसकी शादी के चौथे दिन उसकी मृत्वी हो जानी थी हिश्ट्राप के बारे में पता चलने के बाद राजखुमार की पतनी ने अपने पती को बचाने के लिए एक योजना बनाई उसने अपने पती से अनरोध किया कि अपने शादी के चौते दिन सोई नहीं उसने सारा सोना, गहने और सिक्के खटा करके उनको पती की कमरी के दर्वाजे के आगे लगा दिया उसने घर के चारों और जितने दीपक वो जला सकती थी जलाए उसके बाद उसने राद भर बैठ कर कई गीत और कहानिया सुनाए ताकि वे अपने पती को सोने से रोख सके जल्द ही भगवान यमराज एक साब के रूप में राजा हिम के पुत्र को लेनी के लिए आ है और उन्होंने वो सभी अलग-अलग मधुरगीत सुने जो बेटे की पतनी गा रही थी जब सुबब होई तो यमराज ने राजकुमार को बिना कोई नुकसान पहुचाए छोड़ दिया तब से धन्तेरस को यमदी पदान भी कहा जाता है मृत्यों के भगवान यमराज की स्मृती में लोग अपने घरों में राद भर दीपल जलाते है इसके अलावा देखा जाए तो धन्तेरस सभी के लिए एक त्योहार है लेकिन ये सोने में निवेश करने वाले पूरे व्यापारिक समुदाय के लिए बहुत महत पूर है धन्तेरस आमतोर पर लक्ष्मी पूजा के एक दिन पहले आता है और कहा जाता है कि इस दिन देवी लक्ष्मी सभी भक्तों पर अपने आशिरवादों की बोचार करती है नई चीज़े या सोना खरीदना धन और सम्रद्धी की देवी लक्ष्मी का स्वागत करने का एक तरीका माना जाता है इसके लावा भगवान को बेर धन के भगवान की भी इसी दिन पूजा की जाती है वास्तव में धन 13 पर भग्त को बेर लक्ष्मी पूजा करते है ऐसा माना जाता है कि सोना खरीदना अच्छी भागे का प्रतीक है यही वज़ा है कि लोग सोने के गहने या सोने के सिके खरीते हैं जिन पर देवी लक्ष्मी या भगवान गडेश की तस्वीर होती है NMF News के रिपोर्ट